हेलो एवरीवन, आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और उतने ही अच्छे तरीकों से आप सभी लोगों का पढ़ाई चल रहा होगा। तो उस पढ़ाई को और भी बेस्ट बनाने के लिए बेहतर रिजल्ट आपके एग्जाम, बोर्ड एग्जाम में, फाइनल एग्जाम में आपके बेहतर रिजल्ट के लिए हम लोग देखने वाले इंग्लिश ग्रामर, वो भी रेफरेंस कहां से लिए हम लोग, मॉडल पेपर। इस मॉडल पेपर में जितने भी क्वेश्चंस आपको सभी का प्रैक्टिस करने वाले हैं, मैं आपको क्वेश्चंस दिखाऊंगा, आपको आंसर्स खुद ही उसका एनालिसिस करना है, उसके बाद मैं आपको आंसर्स भी बताऊंगा, उस आंसर से आपको जो है मैच करना है, ठीक है। तो यूजफुल ये तभी आपके लिए होगा जब आप लोग सभी का आंसर जितना भी मैं बताते जाऊंगा क्वेश्चन, उसको क्या करोगे आप लोग, उसका आंसर खुद पेन कॉपी लेकर के वीडियो देखो और उसका आंसर लिखोगे, फिर मैं जो आंसर बताऊंगा उससे आपको आंसर जो है मैच करना है। आपको फिर बताना है कि जितने भी क्वेश्चन देखेंगे उसमें आपका कितना करेक्ट हुआ है, ये आपको फाइनली कमेंट करना है। तो वीडियो के साथ ही आपको तैयारी करना है, क्योंकि अब आपके पास टाइम नहीं है कि अब कभी और पढ़ लेंगे, कहीं और पढ़ लेंगे, ऐसा नहीं, अब अभी पढ़ो मतलब अभी पढ़ो आप लोग, ठीक है। तो चलो फाइनली स्टार्ट करते हैं। Do as directed हम लोग का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आप लोग चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लेंगे भाई, क्योंकि आपकी बोर्ड एग्जाम की तैयारी Eklavya RPS के साथ होने वाली है, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, इसमें क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन में आप लोग देख पा रहे होंगे कि क्या बोल रहा है, he does his homework, he does his homework. इसको आप लोग करो पहले फटाफट, चलो चेंज इनटू इंट्रोगेटिव करो। इंट्रोगेटिव में याद रखना बॉक्स, हर एक बॉक्स का मतलब हर एक टेंस की अलग अलग होती है, है ना। तो ये देखो टेंस पहचानना पड़ेगा। यहां पर क्या है, ही डज हिज होमवर्क है पहला बॉक्स मतलब प्रेजेंट सिंपल टेंस है, तो उसमें या तो हम लोग को क्या लगाना पड़ेगा, डू लगाना पड़ेगा या तो डज लगाना पड़ेगा, ठीक है। अब इसमें कंफ्यूज मत होना कि इसमें तो पहले डज लगाया करके, क्लियर। तो इसकी आंसर हो जाएगी इस तरीके से, पहले इंट्रोगेटिव बनाना है तो सामने में लिखेंगे आप लोग डज, डज ही, फिर इसमें से देखो इसमें से डज ही लिखे, फिर डज ही, फिर डू हिज होमवर्क हो जाएगी इसकी करेक्ट आंसर, ठीक है। फिर नेक्स्ट वन चलते हैं आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते, क्वेश्चन नंबर टू पर। इसमें आपको क्या करना है, देखो आप लोग देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर, ठीक है, कि ही वाज कुकिंग, फिर blank I was finishing my homework. इसमें देखो blank fill in the blanks जहां पर है वहां पर वेन या वाइल आपको यूज करना है, ठीक है। तो याद रखना इसकी कॉन्सेप्ट आप लोग क्लियर कर लो, उसके बाद कोई भी आपको डाउट नहीं होगा। देखो अगर दोनों में आईएनजी है, इस तरीके से वर्ब में दोनों साइड आईएनजी है तो यहां पर वाइल लगेगा, अगर दोनों साइड आईएनजी है तब वाइल, और एक में आईएनजी है तब वेन लगती है। इस चीज को कॉन्सेप्ट को याद रखना। देखो इसमें दोनों पर आईएनजी है, इसलिए यहां पर इसकी आंसर में क्या लग जाएगी, वाइल लगेगी। क्लियर। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर थर्ड आपकी स्क्रीन पर है, फोर्थ भी आपकी स्क्रीन पर है। इसमें क्या करना है, देखो I get up early in the morning, इसको इंफेटिक बनाना है। क्वेश्चन में आपको बोला रहेगा कि make emphatic by using do, does या डिड बोला रहेंगे, बट आपको मैं शॉर्ट में लिखा हूं क्योंकि हमें टाइम जो है बचत करना है, ठीक है। इंफेटिक, इंफेटिक बनाने के लिए डू, डज या डिड लगाना पड़ता है, कब, सब्जेक्ट के बाद। याद रखना इसकी भी कॉन्सेप्ट मैं आपको बता दूं, अगर आई हो, वी हो, यू हो और दे हो, आई वी यू दे हो, तब आपको डू लगाना है।
ठीक है, याद रहना चाहिए आंसर, ठीक है। आई वी यू दे हो तब डू, और दूसरी क्या है आपका, क्या हो, he she it name, he she it name हो तब आपको क्या लगा देना है, डज जो है लगाना है। क्लियर है? तीन कॉन्सेप्ट को याद रखना। फिर फाइनली इसकी आंसर देखो आई वी आई है, इसलिए इसमें देखो क्या हो जाएगा, I do get up early in the morning होगी। फिर फोर्थ वन चलते, you like to visit the Taj, इसको क्वेश्चन बनाना है वुड लगा करके, तो सामने में लगा दो वुड, फिर इसकी आंसर हो जाएगी would you like to visit the Taj. Clear. फिर फिफ्थ वन आगे बढ़ते, इसमें फिफ्थ क्वेश्चन इसमें देख पा रहे होंगे आप लोग क्या बोला जा रहा है कि mister Kishore is blank M L A, इसमें देखो एन द का यूज करना, जनरली ये फिल इन द ब्लैंक्स में आती बट यहाँ पर इंक्लूड है तो हम लोग देख लेते हैं। तो इसमें देखो आप यहाँ पर शॉर्ट फॉर्म रहेगा, जैसे एम ए हो गया, एस ए हो गया, है ना, तब वहां पर आपको एन का ही यूज करना होता है, इस चीजों को याद रखना, तो इसकी आंसर जो है एन हो जाएगी। फिर six question, I washed the dishes और स्लीपिंग, देखो माय डॉटर वाज स्लीपिंग, तो यहां पर देखो वॉश्ड है और इसमें स्लीपिंग, एक में I N G है, मतलब यहां पर क्या लगेगी, फैन लगेगी, करेक्ट, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं, इसमें क्वेश्चन नंबर सेवन एट आपकी स्क्रीन पर है, क्या करना है इसमें सेवन पर देखो आप लोग देख पा रहे होंगे, ठीक है, इसमें इट रैन सिंस मॉर्निंग लिखा है और क्या बोल रहा है, करेक्ट वर्ब फॉर्म आपको लिखना है। तो इसकी आंसर इस तरीके से करेक्ट वर्ब फॉर्म मतलब जो यहाँ पर ब्रैकेट में रहता है ना उसी का ही आपको वर्ब फॉर्म को करेक्ट लिखना होता है। तो इसमें आपको टेंस पहचानना पड़ेगा, तो इसकी आंसर कुछ दो तरीका किससे हो सकती है, ठीक है, दो तीन तरीके से इसकी आंसर बनेगी, बट आप लोग इसकी आंसर इस तरीके से लिख सकते हैं, it has been raining since morning, ठीक है। फिर eight question, your father works in a bank, इसको इसमें क्या करना है, make question using helping verb. अब आपको यहां पर हेल्पिंग वर्ब यूज करना है। सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब, इसमें टेंस पहचान लो, your father subject ये है, है ना, वर्क्स लगा है मतलब इस वर्ब में ऐसे एस लगा, मतलब पहला बॉक्स है प्रेजेंट सिंपल टेंस है, तो प्रेजेंट सिंपल टेंस में हेल्पिंग वर्ब क्या लगता है, या तो डू लगता है या तो डज लगता है, ठीक है। तो यहां पर देखो your father है, मैं भी कॉन्सेप्ट आपको सिखाई हूं, आई वी यू दे हो तब डू, और he she it name, father को हम लोग एज अ नेम कंसीडर करेंगे इसलिए यहां पर डज लग जाएगा। तो does your father work in a bank हो जाएगा, वर्क एस को हटा देना, ठीक है, वर्क इन अ बैंक इसकी आंसर होगी, ठीक। आगे बढ़ते हैं, इसमें क्वेश्चन नंबर एट और नाइन एट आपकी स्क्रीन पर है, नाइन टेन आपकी स्क्रीन पर है। Bill worked hard, eight question tag, इसमें क्वेश्चन टैग एट करना है तो आपको याद रखना पड़ेगा कि टेंस पहचानना पड़ता है कि कौन सी टेंस है। इसमें देखो वर्कड है सेकंड फॉर्म है वर्ब का, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, सॉरी वर्ब की सेकंड फॉर्म रहता है, मतलब वो पांचवी बॉक्स में होते हैं, पास्ट सिंपल टेंस होती है, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग यहां पर इसकी आंसर हो जाएगी Bill did not, sorry question tag eight करना है तो बिल वर्कड हार्ड, फिर इसकी आंसर आप लोग लिखेंगे डिडंट बिल या डिडंट ही ऐसे लिखेंगे, ठीक, डिडंट ही करेक्ट आंसर होगी। दसवां देखो इसमें क्या बोल रहा है, she helps her mother in kitchen make emphatic, तो इसकी आंसर होगी she does help her mother in kitchen. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आगे ही बढ़ते हैं, इसमें क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या बोल रहा है, it rained yesterday at question tag, इसमें क्वेश्चन टैग ऐड करना है तो फिर से देखो, फिर से ये पांचवा बॉक्स है, पास्ट सिंपल टेंस है, मतलब यहां पर भी डिड लगेगा।
तो डिडंट इट हो जाएगी इसकी आंसर। फिर बारहवां नंबर देखो, I help him, change into negative करना है, तो याद रखना भाई बॉक्सेस इसमें आपको पहचानना पड़ेगा, ठीक है। आई हेल्प हिम दिया है तो इसका आंसर हो जाएगा I, I did not help him. My father teaches me, इसको पैसिव वॉइस बनाना है भाई, ठीक है। तो जो भी ग्रामर आपको नहीं आता सबकी वीडियो ऑलरेडी हमारे चैनल पर अपलोडेड है, आप बस डायरेक्टली पैसिव वॉइस या voice by Eklavya RPS search करो, negative by Eklavya RPS, question tag by Eklavya RPS search करो, आपको वीडियो जो है आराम से मिल जाएगी, ठीक है। और कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ लेना, फिर इसकी जो नंबर आपका हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाएगा, ठीक है। आई हेल्प हिम ये हो गया। माय फादर टीचेस मी, तो आई, ठीक है, माय फादर टीचेस मी, इसको पैसिव वॉइस बनाना था, इसकी सब्जेक्ट वगैरह को चेंज पहचानना पड़ेगा, फिर उसके हिसाब से चेंज होते हैं। तो ऑब्जेक्ट पहले लिखेंगे तो क्या हो जाए, मी का I, I am taught by my father, ठीक है। ग्यारहवा, Hari is going to school, तो change into his change into simple present tense, तो सिंपल प्रेजेंट टेंस की आपको स्ट्रक्चर जो है पता होनी चाहिए अच्छे से, है ना। स्ट्रक्चर पता रहेगा तभी आप लोग कर पाएंगे। स्ट्रक्चर क्या होती है, सब्जेक्ट प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्लस एस या ई एस प्लस आपको ऑब्जेक्ट लगाना होता है। तो सब्जेक्ट इसमें हरी है तो हरी को लिखो हरी, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म तो हरी गोज टू स्कूल, इस तरीके से इसके आंसर हो जाएगी। क्लियर। फिर ठीक है, तो आगे देख लेते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, इसमें क्या दिखा दिया हुआ है कि I do my work in time, इसको इंट्रोगेटिव बनाना है, ठीक है। तो इसके आंसर होगी डू आई डू. डू को भूलना नहीं है कि ऐसा नहीं कि उसको सामने ले गए तो ऐसे कर दोगे। मैं इन सबको आपको कम्युनिटी टेस्ट, कम्युनिटी टैब में भी, कम्युनिटी जो पोस्ट होता है उसमें भी पूछा हूं, बट आप लोग बहुत बार मिस्टेक किए, तो ध्यान से देखो इसके आंसर क्या होगी, do I do my work in time. Ram helps his father in the field, emphatic बनाना है, मतलब डू या डज को लगाना है इसमें, ठीक है। तो Ram does help his father in the field, इसकी आंसर होगी। क्वेश्चन नंबर एटीन आपकी स्क्रीन पर है, you will work hard, question tag, तो will not लगाएंगे एक्चुअल में, तो ये विलन टू you होता है ऐसा, तो उसको ओंट यू लिखते हैं, याद रखना, ठीक है, ओंट यू इसकी करेक्ट आंसर होगी। Nineteen, when I was child I blank watch cartoon with my dad in the evening, तो यहां पर यूज्ड टू इसकी करेक्ट आंसर होगी। फिर बीसवा देख लेते हैं, he was talking on the phone, तो यहां पर देखो एक में आईएनजी लगा और एक में आईएनजी नहीं लगा, मतलब यहां पर वेन आएगी इसकी करेक्ट आंसर, ठीक है। फिर Ram has been using this cycle, तो यहां पर देखो आपको सिंस या फॉर को यूज करना है, ठीक है। तो सिंस और फॉर को यूज करना आपको बहुत अच्छे से सीखना पड़ेगा भाई। सिंस जो है फिक्स टाइम, निश्चित समय के लिए सिंस को यूज करते हैं, और जो फॉर को है आपका अनिश्चित समय के लिए, तो वो कैसे पहचानेंगे, अगर किसी नंबर के साथ, किसी नंबर के साथ कोई टाइम हो तब वहां पर फॉर लगता है, जैसे कि दो दिन, दो घंटे, पांच साल, पांच महीना, पांच दिन, इस तरीके से रहता है, तब वहां पर क्या लगाते हैं for. But directly exact time हो, जैसे कि दो हज़ार दस, दो हज़ार बीस इस तरीका से हो, या सुबह शाम, सोमवार मंगलवार ऐसी कुछ दिया रहता है, तब वहां पर सिंस लगते हैं। तो यहां पर देखो दो हज़ार चौदह दिया, इसलिए यहां पर इसकी करेक्ट आंसर जो है सिंस हो जाएगी। फिर बाईसवां देख लेते हैं, ही did his work, इसको नेगेटिव बनाना है, तो यहां पर देखो डिड लिखा है, मतलब वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, तो ये इसकी आंसर हो जाएगी ही did not, फिर डू हिज वर्क इसकी करेक्ट आंसर होगी। I saw अ ब्लैंक हेलीकॉप्टर, तो यहाँ पर वर्ब यूज करना है, कौन सी बॉक्स का, ये फिफ्थ बॉक्स का है, मतलब पास्ट सिंपल टेंस की, तो यहाँ पर फ्लाइज की करेक्ट आंसर होगी, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर 24 और 25 आपकी स्क्रीन पर है, लास्ट दो क्वेश्चन है, तो अभी तक अगर वीडियो लाइक नहीं किए होंगे तो कर देंगे, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं इसमें क्या वी वन द मैच है, इसको चेंज द वॉइस करना है, ठीक है। तो इसकी आंसर हो जाएगी the match, the match was won by us, इस तरीके से इसकी करेक्ट आंसर होगी, ठीक है। फिर फे-, अ, 25 देखते हैं, the food is nice, the restaurant, restaurant is dirty, तो इसमें बट यूज करना है, तो इसकी आंसर इस तरीके से होगी the food is nice but restaurant is dirty, इस तरीके से इसकी करेक्ट आंसर ये हो जाएगी, ठीक है। तो आई होप ये पूरी वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा, तो वीडियो को लाइक कर लेंगे और यदि आप लोग चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि आपकी बोर्ड एग्जाम की जो तैयारी है बहुत अच्छे से होती रहे, ठीक है। तो फिर मिलते हैं आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियो में।